पूछा नारज जी ने वालमिकी से पूछा कि इस दुनिया में सबसे उत्तम कौन है तो वहां से रामायन की शुरुआत होती है सूत महरशी अपने शिश्यों से बात करते हुए कहानिया बताने लगे तो महाभारत शुरू हुआ ये कहानी बारिश के मौसम में एक शाम विशुनात नाम के आदमी के घर से शुरू हुई अब्बू लड़की का पिता बनने से ज्यादा बदकिस्मती और कुछ भी नहीं है सब लोग नौ महीने कोख में रखने वाली मा के बारे में बात करते हैं लेकिन पैदा हुई उस बच्ची को दूद की बॉटल से लेकर शादी के मंड़क तक ले जाने वाले पिता की बारे में कोई बात नहीं करता पैदा होने पर वो रोती है पर शादी करके जाते वक्त हमें रोलाती है अब्बू जब लड़की पैदा होती है और जब वो हमारे कंदों पर खेलती है तो उस खुशे को बया नहीं कर सकते है जब वही लड़की बड़ी होकर हमारे साथ चलती है और जब आवारा लड़कों की नजर उस पर पढ़ती है तो अपने शरीर का खून खौलने लग जाता है उस वक्त अपना दिल सिर्फ यही कहता है कि इन सभी को जमीन में जिन्दा गार दूँ मुझे मेरे बेटे के पैदा होने पर कोई खुशी नहीं हुई लेकिन उन्नीस साल पहले ऐसी ही एक रात में मिशन हॉस्पिटल के बरामदे में जब मैं बैठा था मुझे रोनी की आवास आई उस आवास ने मेरी जिन्दी की बदल दी अंचली पैदा हुई थी उसके बाद मुझे वक्त का पता ही नहीं चला फूड सप्लिमेंट्स के टिबबे पूलियो की खुराक, स्कूल का बैग वो जब आठ साल की थी स्कूल जाते वक्त मैंने आईसक्रीम दिलाई थी पापा, अगर मुझे रोज आईसक्रीम खाना होगा तो आपको कितने पैसे कमाने होंगे? ये सवाल किया था उसने फिर मैंने स्कूल के पास ही आईसक्रीम पार्लर खरीद लिया उसे दिन मैंने सोच लिया था कि अपनी बेटी को उसकी जिन्दगी में किसी भी मुसीवत से बचाने के लिए उसे बेफिकर रखना होगा और मैंने ऐसा ही किया करोणों कमाए, पैसों की कमी नहीं होने दी अंजली के हर जनम दिन पर मुझे गिफ्ट देनी की आदत है इसी तरह मैंने पिछले साल भी गिफ्ट दी पर वो गिफ्ट मेरी जिन्दगी को और उसकी जिन्दगी को इतना बतलते की सोचा नहीं था जाड़ी हाई अंजू, तुम्हारा गोल्फिश कैसा है? मैं एक्वेरियम के पास हूँ, या आपको कैसे पता? अंजू के बारे में सब कुछ उसके डैड़ी को अच्छी तरह से पता है अंजली को भी उसके डैड़ी कहा है, यह पता है कहा हूँ बताओ? जली में मीटिंग खत्म करके होटल में आकर रूम से फोन कर रहे हैं मुझे, राइट? रॉंग! जली में मीटिंग खत्म करके, फ्लाइट से हैदराबाद पहुचकर, अब अपनी प्यारी बिटिया के बेड्रूम के नीचे खड़ा होकर उससे बात कर रहा हूँ लुष बिर को बेड्राद से लुष को रही है अचरव अचले वोड़ी है युष युष युषभ युष युष युषभ युष युषभ युष युषभ many many happy returns of the day thank you shall we go for a drive well nahi jana yahoo nahi jana nahi bereich nahi jana nahi jana nahi jana nahi jana nahi jana ला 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 ला, ला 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 ला, ला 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 ला, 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 कर दो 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 यजमान बेटी को आशिर्वाद दीजिए क्या मागा भगवान से चल्दी से इसकी शादी हो जाए पास होने के बारे में मागो शादी का क्या है चार गंटे में हो जाएगी परिक्षा का भी तो वही है डाड लिखने में तीन गंटे लगेंगे मैं, sorry, many many happy returns of the day वैसे तुम रात में कहां चली गई थी, मैं विश करने आय ता तुम रूम में थी नहीं तो पापा के साथ गई थी, हरे बैन हमें कह दिया होता तो क्या चला जाते हूँ अगर कह दिया होता तो क्या करते है अरे सब लोग साथ में खुशी बनाते और क्या बस आशरवाद देंगे, गिफ्ट नहीं देंगे क्या अरे देने का मौका ही का मिल रहा है पिछले साल सोचा की सैकल दू पर पापा ने स्कूटी दे दी फिर मैंना सोचा की कार दे दू हलो, हलो, वो है क्या? मा जी, क्या हुआ? अर्जेंटली हजार रुपय चाहिए उन से जल्दी लेकर आओ हजार रुपय ना? वो यहां नहीं है सुबह उठने से लेके रात को सोने तक सिर्फ एक ही काम पैसा, पैसा, मैंने कहा है, यहां जार रुपय चाहिए अजार रुपय देने के लिए इतनी कंजूसी करते हैं इतनी बड़ी शॉप है और क्या बड़ी शॉप है? शॉप पाउडर के डिपे जितनी है और लोन पाम ओल के करस्ता जितना उपर से दादा जी नहीं आते हैं लोन चुकाने के लिए वो उपर पांच में माले परहते हैं क्या चाहिए सर? एक किलो तूर की डाल दे दे सुबह उड़त की डाल या मूं की डाल मांगने के लावा तूर की डाल केने से आपने मेरे कान को त्रिप्टी दे दिए सर बोनी हो तो ऐसी हो सर्विस बड़ी तेज है आपकी उड़त की डाल बहुत स्वादिश्ट होती है सर चुट्टे दे दो आप पैसे तो दे दो आपके बिटे ने नहीं दिया आप खरीदोगी तो वो क्यों देगा चाहिए? क्योंकि उसने उधार लिया है मुझसे तीन सो रुपे लेकर औरत की दाल क्या निया स्टॉक आया है एक किलो लेकर ट्राइ करने को कहा उसने हाँ शोक लग गिया क्या? शोक किया तो शेख हो जाएगा सर ये बिलियर्ड स्टेबिल है सर इसके उपकर वो पैक देखेंगे तो ओनर मुझे नौकर से निकाल देंगे सर क्यों भई? पैक को चीप समझकर हटवा रहा है हमारी जात में ये पीना जरूरी है पर हमारी जात में जरूरी नहीं है तु मुझे सो रूपे देना बाकी है ना ये तो सही का बाजी कितने की है भाई? मेरा तीन सो उसके पास कौन से पत्ते भाई? दो गुलाम है तुझे कैसा पता? अरे उसका चश्मा देखना यार सच में क्या दिमाग है तेरे पास? खुद के पत्तों का क्या है? जब चाहे तो अब देख सकते हैं पहले सामने वालों के पत्ते देखने चाहिए तू तो पक्का जीतेगा यार फाइव हंड्रेड का है? दे देंगे भाई शुख करने के बाद उसे हमें देना होगा यह बाद उसे कहां पता है? दिखाओ पहले तू दिखाओ तू जो बहुत दुख होगा? कोई बात नहीं सहल हूँगा दिखाओ चलो बई अपना हुआ हलो बागी के पत्ते हमें पता हैं भाई दिखाओ तो यह बाद तुम्हारे चश्मे पता है? इसमें क्या इसमें एप यह दिखता है इसे गेंबलिंग लासस कहते हैं टिको यह कुछ ज्यादा हो गया है इस तरह दोखादे रहे हो अल्हे आप तो खुलो आरे यह और क्यों आए आइ पंप फपापे मिनिट में यह तो ना पलीज में बाद सुनिया ना पापा एं DamIGHT पापा रात को सेकंड शो के लिए था पापा वहां पर थेटर के बाहर कोई खेल रहा था क्या खेल रहा था वो उसमें मेरे 300 रुपे चले गए जहां हो वहां का ग्यान लो ऐसा आप ही ने तो कहा है न इसलिए रात भर उसके पास से कोचिंग लेकर सुभाइए देखो यहां स को मारा दूसरी क्लास में टिफिन नहीं दिया तो काम वाली की चुटी कर दी वह आज भी लड़कों की तरह बाल रखके घुमती है कोई भी काम तुने मेरे दिल की शान्ती के लिए आज तक तुम मर क्यों नहीं जाता जिन्दा क्यों तो अब तक पापा सारी लड़की हमें डिसकस करते हैं हाँ डिसकस कुछ नहीं करना आज फैसला करना है कि तु घर में रहें तुझे निकालना पड़ेगा अच्छा ललका रहा हूं तो क्या कर लेगा शाम को घर आउंगा बता दूंगा सुनो सदामीनी तुमसे मैंने कितनी बार कहा है बेटा खाना खाले चली राड़ी आज कौन सा वार है शनिवार है शनिवार के रात को मैं क्या खाता हूं कुछ नहीं खाते हैं क्या पीता हूं दूद तो फिर खाने के लिए क्यों पूछा दिमाग नहीं है क्या तू आजा बिना सो गया उस पर दया नहीं आती उस नालायक पर दया करने की कोई जरूत नहीं है बाहर कहीं खा गया होगा शाम से वो कहीं नहीं गया है तो फिर दोपेर में खा लिया होगा उसने मतलब उसने खाना नहीं खाया यह आप नहीं मानेंगे अगर वो एक वक्त नहीं खाया त अम नहीं वो तो हॉल में हैं खाना शुरू किया तो पढ़ने वाले बच्चे कैसे होनी चाहिए इस पर किताब लिग देंगे रहने दो तुम्हारे अच्छे के लिए ही बोलते हैं ना तो अच्छे से कहना चाहिए ना इसे ताना नहीं मारना चाहिए वो सब छोड़ो दूद आपके हाथ से तो पानी भी अमुरूत की तरह लगता है और चाहिए तो सीधे मांग भी सकते हैं इतना सा क्या करोगी ये भी पी लेता हूं अरे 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 ज्यादा पी रहूं क्या मां नहीं नहीं में पेपर पढ़ने से थोड़ी बहुत जन्ना नौलिज आ जाती है तीस साल से पढ़ रहे हैं आप चश्मा लग गया आप पानी पीएंगे क्या दूद लाने को काता बंद मिन बाल आके पानी पीऊगे ऐसा पूछी दिमाग नहीं है क्या दिमाग तो है दूद नहीं है द अभी सिर्फ 11 बज रहे हैं आपको दूद पिए बिना नीम नहीं आएगी कल सुबा तक दूद नहीं आएगा मुझसे पंगा मतलो है जब गुस्ता आता है तो खाना नहीं खाते तेत्रे जादा नहीं खाते मतलब गुस्ता भी मुझे और भूग भी मुझे न इसलिए पारे फल खाएंगे इसे डाइटिंग कहते हैं ससोर जी ठीक है करते हैं सासुमा आप अपने बैटे को देखिए उनसे ज्यादा वो खाता है बाकियों के लिए तो कुछ बचता ही नहीं नहीं है तो नहीं अंजली के कॉलेज के बारे में पता किया वसली कॉलेज अच्छा ह अपनी बीवी को जॉइन करवा देना डाइड किस बात पर बहस हो रही है कुछ भी नहीं तो आपने पहले से डिसीजन ले लिया है अगर आपने पहले ही सोच लिया था तो फिर मुझसे क्यों पूछा अरे फिल्म देखने जाते समय ठीटर के बाहर हर कोई पूछता है कि फ अपने इंग्लिश प्रफेसर कितने हांसम है तू एसी बात मन कर क्यों क्यों कि मैं उसे बसंद कर देखने सुन्दरी तुम लोग अपनी पढ़ाई को प्यार करो किसी और को प्यार करने की ज़ुरत नहीं है चलिया से इससे कोई लाइन नहीं देता ना इसने जलस हो रहा है जलस हो रही है यह भगवान यह कैसा ड्रामा है यह बीश में कौन खड़ा है तू कौन है बेवकुफ सारी सर मुझे लगा कि कोई स्टुडेंट है सर तुम्हारी कोई गलती नहीं है मेरे स्टाइल ही ऐसी है वैसे इतनी किताबे कहां ले जा रहे हो अभी सपहाई शुरू क होता है सूपह जट सर मैं पैंट कशें अंडर spelच इंथ पहंता है और इंदेश सूपर मैं पैंट के ऊपर पहंता है मैं कौन हूँ मैं या सूपर मैं हूँ आप तो जेंटलवैं नहीं है सर मतलब बिना अंदर वेयर के पहंते है आप Tá, फ ए म्यु अस जेंटलमैं गुशन हाई शालू हेई मेरी कार किसी ने देखा तो नहीं आपको दिखा नहीं देता क्या रोड पर टक्कर लगती तो मैं समझ सकती हूं पारकिंग प्लेस पे इसे खरीद कर अभी एक हफता भी नहीं हुआ है बेवाँ से कितना चिला रही थी वो भी नहीं सुनाए दिया क्या मेरी हालत सुनोगी तो आपका सीना फट जाएगा इतनी बड़ी क्या प्रॉब्लम है तुमें मेरी बहन को कान से सुना ही ने दे रहा था तो हॉस्पिटल ले गया था उन्होंने टेस्ट करके बिल दे दिया उससे देखकर मेरे पापा का दिल ब्लॉक हो गया बाइपास करने क का मेरे डिगरी पास नहीं हुए है मैं पाइपास कैसे करूंगा इसले किसी दोस्ट से कर्ज मांगने के लिए मैं यहां पर राया वो लड़की मुझे पैचान के लिगी तो वहां पर देखा और यहां गारी ठुक गई गई गारी अप इतना बुरा मान गई क्या आपकी हाल मतलब मैं डाटा इसलिए आप रोग तो पिर आपके डाड़ी हाट अटाएक हाट अटाएक उसको होता है जिसके पस हाट हो मेरे पापा के पस चांसी नहीं है हाँ वैसे इसे पहले क्या गाता दिखता नहीं है क्या बाइक चलाना इतना आसान लगता है गया तुम्हें अंजली सिर्फ अंजली तुम्हें पता है मैं कौन हूं मुझे जॉइन होके सिर्फ दस मिनिट ही हुए है तुम्हारा नाम अंजली यह मुझे पता है और मैं दो साल से इस कॉलेज में पढ़ रहा हूं फिर भी मेरा नाम रिशी है यह तुम्हें नहीं पता वेरी बैड चल प्लेट एटली दोसा खाओगी कि दो सभी एग लेना तो फिर उपमा नहीं चाहिए उपमा भी एक प्लेट लेगा आता काफी ओके नई लड़कियों को कॉफी पसंद नहीं है एक आइस क्रीम लेगा नहीं है खाना खा लिया क्या खा लिया वही इसलिए तुम कुछ खा नहीं रही हो मैंने तो दो घंडे पहले ही खा लिया था सब यहीं कर दें आईये बिल्सर क्यों पैसे नहीं है तुम उस कार के ड्राइवर की बिटी हो या ओनर की बिटी हो वह कार में है तो फिर ठीक है वर्स में पैसे होंगे निकालो निकालो टिप का तो हो गया बिल का क्या मेरे पास तरफ इतने ही है तो फिर पैसो के बिना कॉलेज में आती क्यों हो मुझे जो कुछ भी चाहिए वो डाली खरीद देते हैं तो फिर बिल कौन बरेगा सिनेमा में देखकर हसता ला लेकिन सच में बिल ना भरने पर प्लेट धोना पड़ता है यह मुझे आज ही पता चला गिरा दिया ना खुद तो चम्मज की तरह है सारे प्लेट एक साथ उठाएगा तो क्या होगा थैंक्स भाई मेरा धोने का काम कम करवा दिया यह क्यों बेवजा पकड़ा हुआ है हाई रिशी रिया नो एई तुमसे ही कह रही हूँ क्या हुआ रिशी रिशी तुम सच में आई हो क्या ऐसे क्यों पूच रहे हो तुम दो दिन कॉलेज में आई थी तुम बात भी नहीं कर रही थी तुम मुझे बुला रही हो ऐसा मुझे वहम हो रहा था मुझे से बात करने के लिए इतना वेट कर रहे थे फाइट करने वाले को फाइटर कहता है वेट करने वाले को वेटर कहेंगे तो मुझे बेस्ट वेटर आवाट देना चाहिए क्या हुआ था कल भी ऐसे ही मुझे कॉफी पीने के लिए ले गए थे अंजली कॉफी के साथ हलका सा खाना भी खाया था बिल टू हांडड़ रुपीज काया रिली अंजली उस वक्त मेरे पास भी पैसे नहीं थे तो फिर रिशी ने पैसे दे दिया भर दिया होता तो थैंक्स कहती ना सॉरी क्यों चैटी हां सोरी क्यों बश क्यों शुम्म्हें थूम्हे था ऐसे चलिजा उपलीज बिल नहीं बारा था वाल है यसनली डूल कॉप लेश सोनी नहीं की था प्रस कउपी स्वीट नहीं, आक्चुली मुझे दोड़ा सा काम है रिशी, सम आदर टाइम, ओके, बताओ सुशीला सुंदरी, क्या कनफ्यूजन है तुमारी, डर लग रहा है सो, डर लग रहा है, मेरी सर्विस में मैंने ऐसे बहुत सारे प्रेवक किये भी है, करवाये भी है, अब इसमें इसको मि सुवा निकलेगा, सुगेंगे तो खासी आएगी, तुम डर ना मत, क्लियर होगा तो सब ठीक हो जाएगा, सु, सुनो, सुशीला सुंदरी, सुनो, सुंदरी, स्मोकिंग इस रियली इंजीरियस टु हेल्प, चुपो जा बाई, चुपो जा, तकलिब इंसान को नहीं क्या जानवर को आएगी, चुपो जा बाई, अगर तू रोएगा ना, तो मैं भी रोना चुरू कर दूँगा, प्रीज चुपो जा, देखो, तुमने जो किया, उसके वज़े से कितना तरप रही है, दो साल से प्रिया की पीछे गूम रहा है, पता है तुमें, सौरी बाई, ती पेपर में चपो देती क्या, अब वो सब डिटेल्स की जरूते क्या, अब ऐसी बात कर रहा हूँ, तू रोना चालू रख, यह तो सेंस्लस ललका है, अभी तक रो रहा है, अगर मेरे जैसा सेंस्टिव ललका होता ना, तो ससाइट करके मर गया होता, सही का ना, दोहुत मार सॉरी भाई, मुझसे निकल कर, देखो तुम इस कॉलेज में नहीं हो, यहां के क्या निया में तुम्हें नहीं पता है अभी, यहां पे लड़किया आती जल्दी हैं, लेकिन जाती देर से हैं, और उनके हैंड डैग में कम से कम हजार रुपे होने ही चाहिए, और लड़को क्यों? एक्शली इस रोड को बनाने में दो करोड खर्चा होगा, पर दूसरी पार्टी ने सवा करोड का ही टेंडर डाला है, और वो पूरी कोशिश कर रहा है कि हमें कॉंट्राक्ट बिलकुल ना मिले ठीक है, जैसे हमने सुचा था, दो करोड भेज़ दो आपके गाव में जो सच्चा राओ जी है ना, उनके बारे में कुछ इपात सेदे मुद्धे पर आओ उनके पोते कुमार ने पिछली साल किसी शादी की कैसेट में देखा था तो उस बारे में मैं आपसे बात करने आया हूँ लड़का क्या करता है सौफ्टर इंजिनियर का काम करता है सर अमेरिका में है महीने में पांच-छे लाग तो कमाई लेता है और एक बड़ा बंगला भी बना आया है कहाँ पर अमेरिका में और उसके माबाप हाँ है ना जी अमेरिका में ना नहीं नहीं यहीं पर है ओ यानि उन्हें सिर्फ देखने आता है क्या अरे रे इतनी फुरसत का है उसे जब भी उन्हें उसे देखने का मन करता है तो वो वीजा और टिकेट भीजवा देता है उन्हें अमेरिका में बुला लेता है वो उनकी इज़त और दौलत बिलकुल आपके लाग है सर रंगरा जस्ट अ मिनट माबाप और भगवान के हमें खुद दर्शन करने पड़ते है ये सोचना कि वो हमें खुद दर्शन देने आएंगे मुर्खता है जिसके पास इंडिया में रहने वाले माबाप के लिए टाइम नहीं है वो अपनी बीवी को क्या टाइम देगा वैसे भी शादी के बाद अपनी बेटी को देखने के लिए मुझे वीसा की ज़रुवत पड़े मैं ये कभी नहीं चाहूँगा मुझे अपनी बेटी के लिए कैसा लड़का चाहिए मैं जानता हूँ वैसे एक बार अगर उसका फोटो देख आप जा सकते हैं आंजली की शादी किस लड़के से होगी मुझे पता है गुद मौर्णिंग सार है सारदी गुद मौर्णिंग कम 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 शाद आप कोई काम कर रहे हैं मैं बाद में आ जांगा सिस्या तुमसे बढ़कर कोई काम है क्या थैंकिश बैठो अचार पंद्रा है वो पंद्रा भी उपर रख देना भाई गलती आपने देखी नहीं गलतिया नहीं आदते तो देख लो कम से कम नेक्स्ट नीबू का अचार और हमका अचार दस अरे क्या खाक अचार लिखूंगा हाथ दुखने लगें अरे ज़रा चाय बोलना यार चाय चाहिए हमारे पास टोव है घास लेठ है चाय पती है मिल्क पाउडर है शक्कर है धरमस है क्या वो भी है वो ले जाके इरानी होटल से दो चाय लेगा हो अब ही लाता हूँ पापा ने कहा था डिपार्टमेंट स्टोर नहीं चाहिए लेकिन मैंने सुना नहीं या सिर्फ आंटी आई है एक ब्यूटी पार्लर खोला होता तो पड़ाई चोड़के 24 गंटा में या खुड ड्यूटी करता पर क्या गरें घमान बहुत है यह कौन है तुम हो यह शॉब हाँ क्या है लोन वैसे क्या खुरितने आई हो होलेक्स और फैरेक्स हां फैरेक्स तुम जैसे बड़ते बच्चों के लिए अच्छा है वहां पर रखा है जाके ले लो मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूँ तो फिर क्या हो लड़की हूँ अच्छा अगर गौर से देखा जाए तो यह भी अच्छी है अंजली है यह पॉफ्यूम ट्राइब करके देखो लड़की हूँ झाल अच्छा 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 प्रटाइब करदाओं झाल झाल उस लड़की ने क्या खरीदा? नया पाफ्यूम आया था ना एक बेज दिया वो तो लड़कों के लिए था ये खुलता नहीं है क्या? वो नहीं खुलेगा क्यों खराब हो गया क्या? नहीं बाबू आपके पापा ने उसमें ताला माद दिया तुम पर भरोसा नहीं है? मुझ पर भरोसा है बाबू लेकिन तुम पर भरोसा नहीं है ये हुई ना पाथ ऐसा मारों के विकेट टूट जाए उसे आउट कहते हैं ऐसा मार की बॉलर का मूँ भट जाए फिर मैच रुख जाएगा उसे तो आराम से फोर जाना चाहिए बस ये तो ठीक घए हे हे क्या मारा अब चपका मारने पर चिलाएगे नहीं तो क्या रोएंगे तुम सब लोग रिषी के फैंस होगा? नाई फ्रैंस अरे यार उसके सिंगल लेने पर भी तालिवी बजा रहे हो तो सेंचुरी मारने पर बजाएंगे क्या है अब रिशी का स्कोर क्या है रफली 45 होगा पक का स्कोर बोल 46 पचास नहीं मारेगा दोसों की बेट लगा पक का मारेगा 400 की बेट एक चौका मार 400 अपने बन जाएंगे पैठे पैठे हाई विशी बहुत अच्छा खेलएंगे है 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 आउट फ्रकेल के मारेखेल कहमें तुससे मैंने पैसे कब उधार लिये भे दोस्त आउट हो गया उसका दुख है मुझे हो तुम उसे पैसे बांग रहा है चल बाग यहां से तू भी क्या रहे इतना दुआ दर चौका चौका मार रहा था अचानक दुआ क्यों हो गया मैस फिक्स है क्या एए ऐसे देख क्यों रही थी मेरी आँखों में आखे डाल कर मैंने क्या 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 तुमने मुझे देखा नहीं क्या सब लोग देख रहे हैं ना सब का देखना अलग है तुम्हारा देखना अलग है क्या अलग है सीनियस से उल्टे सवाल पूछना बन करो लाइफ में आगी जाओगी चल भाई चलते हैं लगते हैं टाटा स्टील फेक्टरी से महारानी को डैरिक ले आ रहे हैं अरे बाप रे उससे आखे मिलते ही 400 रुपे हवा हो गए अपने दुबारा बेट नहीं लगाऊंगा ठेख खरीदने के बाद भी पढ़ सकती है ना पढ़ने के बाद ही तो पता चलेगा खरीदी है या नहीं मैं बहार इंतिसार करती हूं तब तक तु सब पढ़ के कोई एक तो खरीद कर आजा हाई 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 तुम भे बुक्स करीदने आये हो क्या हाँ मुझे सिरु बेचने की आदत है खरीदने की नहीं किसी फ्रेंड के लिए आये हो अब मैं या क्यों आया हूँ यह बतात है हाई बिना तुम मुझे छोड़ने वाली हो नहीं ऐसे ही पूछ लिया माफ कर दो वह सब ठीक है तुम बारिश बहुत पसंदे क्या क्यों खरीद दोगे क्या तुम अगर पैसे दो तो जो चाहो वह मैं खरीद दूंगा आइसक्रीम खाएं क्या अभी इस बारिश में गरम पकोड़े तो कोई पागली खाता है आइसक्रीम खाने वाले ही रोमेंटिक फैलोज है तुम यहीं खड़ी रहों में ले आता हूं ठीक है ठीक है कहोगी तो कफी है चलो चलते हैं आइसक्रीम आने वाली है ना खाकर जाते हैं इतने बारिश में आइसक्रीम खाएगी बारिश में गरम गरम पकोड़े तो हर कोई खाता है आइस्क्रीम वही खाते हैं जो रोमांटिक होते हैं ऐसा रेशी ने कहा तुम्हें कैसे पता? क्योंकि ये लाइन्स तुम्हारी नहीं हो सकती वैसे कितना टाइम हुआ उसे जाके? पंद्रा मिनिट आइस्क्रीम पालर तो बगल में हैं चलो चलते हैं ओके तुम्हें लगा था मैं नहीं होगी क्यों? तुम्हें लगा था मैं नहीं होगी नहीं, तुम्हें कॉफी पीने की आदत नहीं होगी ऐसा सोचाता कम आन रिशी एक्स्क्यूज मी वन सेखा तुम दरों यहां क्यों आई हो? और कोई काम नहीं है क्या? बेकार हम नहीं तुम हो इससे कहा कि मैं आईस्क्रीम लेकर आता हूँ और प्रिया के साथ बैट कर यहां कॉफी पी रहे हैं पैसे तुमने दिये हैं क्या? नहीं तुज़र अपना मूँ बंद रखो 100 रुपया देने पर जेम्स बॉंड की तरा आईस्सिस्टंट के साथ चेकिंग के लिए आ रही हो वैसे भी बारिश में आईस्क्रीम खाता कौन है लड़कों को हजार लोगों से लाखो काम होते हैं यह समझना चाहिए ऐसे रोड़ पर आकर चीप बातें करना ठीक नहीं है चलो जाओ वह सब तो ठीक है वापस ऐसे काम मत करना बारिश में भीगों की तो बुखारा जाएगा घर जाके सोजाओ जो रास्ते में आईस्क्रीम की गाड़ी दिखी तो रुकना नहीं हम अच्छे से खाली तो नहीं आईस्क्रीम अब खड़ी क्या है चल चलते हैं यह तो फॉस्ट टैंडड के बच्चों की तरह क्लास में जा रहा है बढ़ाकू है क्विज में आउवल है जो भी पुछो बता देता है सच में अबे रभी ज़रा यहां आतो सुना है तो क्विज में आउवल है दूसरा विश्वित कभ हो आता बताएगा कितने लोग बढ़े थे उसमें बताएगा करीब दो क्रोड से उपड़ ही होंगी उनके नान क्या थे जाके पता करके आए सुपर्ण यहां कोई जोक मारेंगा तो किसे मारना चाहिए और तुझे हसना चाहिए ज्यादा बोल मत थैंक्स वह देख जैंटल मैन आ रहा है सर, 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 एक मिनिट, पांडू को एक डाउट है सर, तो पूछो, सर सुबह सुबह एक सुन्दर सी लड़की आपका दर्मजा नौक करके ये बोले, जानू जानू मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, अपनी बीवी को मार कर मुझे से शादी करेंगे कहें तो आप क कवीता, हाँ बे, कवीता ही हूँ, घर वालों ने अंचाने में तो जैसे आदमी से मेरी शादी करवादी, मुझे माधूरी विक्षता और प्रीटी संटा चाहिए, हमें इतनी सुन्दर बीवी बैठी उसे भूल गया, शादी के लिए तो बड़ा विक पहन कर आया था, मु इसे गुस्सा भी आता है क्या, सब को लेगे आजा, हजार उपे पकड़ा, हमें इसक्ड़ कर भी आता है को अो कि लड़की कैसी दिखती है बहुत संदर दिखती है कौन सी लड़की पापा तुझी से देख रहा है वो लड़की मैं तो चांद को देख रहा हूं वो सब ठीक है वैसे वो क्या पढ़ रही है कौन वही लड़की पापा प्लीज पापा ऐसे देवदास की तरह चांद को छुप छुप के देखने से कुछ नहीं होने वाला जो द तुन्हें पड़ाई तो नहीं की लेकिन प्यार ज़रूर किया। बोलने से डरता था मैं और उसकी शादी कहीं और हो गई। कौन है वो पापा? तुम्हारी मा एक बात ध्यान रखना जो कमा नहीं सकता उसे खर्चा करने का कोई हक नहीं है और जो जता नहीं सकता उसे प्यार करने का हक नहीं है है लगा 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 है है लगा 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 है लगा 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 है बहुत दिनों से तुम्हें एक बात बताना चाहरा हूँ अजली लेकिन वो कैसे बता हूँ समझ में नहीं आ रहा था इसलिए सब कुछ लेटर में लिख दिया है अगर पैसे होते तो मैं सोने के शीट पर अच्छे से लिख कर सजा कर दे देता लेकिन क्या करें अफसोस लव लेटर लिखने के लिए में लाक रुपे भी खर्च नहीं कर सका अफसोस एक ही शब्द मैं कहूं तो ये लेटर मेरा लिवर एंजली लिवर ये शब्द फ्लावर से लिया गया है दिल का उप्रेशन कर सकते हैं लेकिन लिवर को कुछ हो गया तो कुछ नहीं कर सकते कुछ नहीं कर सकते हैं जली इसलिए इसे मैंने लिवर कह दिया इसे किसी तरह तुमें प्रिया को देना होगा तुमसे मैं मुफ्त में काम नहीं करवा रहा हूँ ये चोकलेट ले लो मुझे शर्मा रही है प्रिया मेरी चान तुम्हे देखते ही मेरे दिल में प्यार पेदा हो जाता है इसलिए इसलिए मैं तुम्हारे पीछे घूम रहा हूँ एक चानवर की तरह तुम कहो तुम्हें विस्की पियों का देवदास की तरह तुम चाहो तो हम दोनों मिलकर पियेंगे एक ही कुल्ड रिंक तुम्हारे बिना जिंदेगी मतलब रवा के बिना उप्मा उसे खाना तो मुझे से नहीं होगा तुम्हारी कसम ये ख़त पसंद ना आये तो तुम गाली दो या मुझे मारो पर बात करना बन करोगी तो मेरा मरा हुआ मू देखोगी ये कविता लिखी है मैंने बहुती ब्रांडिड बॉल पेन से उसके रिफिल से मैंने अपने देल का हाल जाहिर किया है उसके अंदर इंक नहीं है प्रिया तुम्हें और मुझे मिलाने वाला इंक है इतनी poetry लिखने के बाद ये खट directly तुम्हें देने में मुझे शर्म आ रही है इसलिए अंजली के हाथों भिजवा रहा हूँ अंजली को ही दिया क्योंकि उसकी body तो बढ़ गई है लेकिन उसका दिमाग नहीं बढ़ा है और ऐसी लड़की पूरे college में वो अकेली ही है एक चॉकलेट दो तो चाइना वाल पर से भी कूच जाएगी तो ये खट लेने के बाद उसे चॉकलेट देना भूनना मत है आज घूरवार है शाम को पांच बजे मा और बहन साही बाबा के मंदिरी जाते हैं पर मैं तुम्हारे लिए अपने ही घर में इंतजार करूँगा तुम्हाओगी न मैं तुम्हारा बेसबरी से इंतजार करूँगा तुम्हारा अपना अमर प्रेमी रिशी कॉफी पिलाने के लिए इतने बड़े होटल में लेकर आया थैंक्स यार अरे तू फेकर मत कर, बेल तुझे ही देना है, order सर, कॉफी है क्या, hot coffee चाहिए या cold coffee सर, hot कितने की, cold कितने की, hot 35 और cold 80 सर, cold नहीं चाहिए, दो hot coffee 5 cup के साथ, सर दो coffee के साथ 5 cup नहीं आएंगे, चार cup एक गिलोस देखिया, okay सर, कैसा लगा touch, अगर कोई touch देगा, किसे देना च चाहिए, फिर तू, अपना काम कर, अभी पीछे वाली लड़की सुन्दर है, अभी तुम लोग फटा-फट फीलो, वरना cold coffee के पैसे देने पर है, अभी शाम को पांच बजे कला भावन में, फ्रेंस निमा लगने बाला है, मस्त एक्षन है भाई, तो फिर जाएंगे भाई मैंने पांच बजे एक लड़की को अपॉंटमेंट दी है, अभी पांच कहां बजे है, फोन कर गया आता हूँ, एक्स्क्यूज मू, गेट मे डबल थी फाइवन जिरो फाइवेवेवेट, वान मिनिट, हंँ हलो क्यों कॉलेच छूड़ गया खाना खा लिया वेरी गुड वैसे लेटर प्रिया को दे दिया ना खाना खाके सो जाना है ठीक है न एस्क्यूज मी येस मुझे बात करनी है डेफिनेटली मेरे फोन रखते ही आप नंबर बोलो के तो वो लगा देंगे मुझे उसी नंबर पर बात करनी है आप अंजली का डैट प्लीज हलो बेटी मैं बोल रहा हूं डैट कुछ खास बात नही मुझे आने में थोड़ी देर होगी बंबी से कह देना इंतजार ना करें बाई अंजली आपकी बेटी है सर बताये तो तुम्हें मैं अंजली का ग्लासमेट हूं आपकी बेटी बहुत सुन्दर है सर थैंक यू आप पर बिलकुल नहीं कई है सर इंस और गड़बडी में हाई कहां गया था ये लड़की बिचारी कब से तेरा वेट कर रही है बेट आप ये सब क्या है ये लड़की तुम्हारे ही कॉलेज में पढ़ती है ना वही कहीं तो देखा था मैंने से इसने तो कहा तुम्हें जानती है हाँ आप जानती होगी तुम भी पहचानते हो मा आप अब तक मंदिर नहीं गई तुम्हें टेंशन लेने की ज़रत नहीं है हम जा रहे हैं हम मंदर जाकर आते है हां ठीक है बाई अजली बाई अगर कुछ समय में प्रिया आने वाली है नहीं आएगी क्यों कि उसका शरीर बढ़ गया है पर दिमाग बच्चों जैसा ही है यह टायलोग कहीं तो सुना सुना लग रहा है सुना नहीं होगा शायद लिखा होगा तुमने वह लेटर पढ़ लिया क्या हां पढ़ लिया दूसरों के लिए लिखे गए लेटर में मेरे बार में नहीं लिखना चाहिए यह तुम्हे नहीं पता क्या तुम पहले वह लेटर मुझे दो यह कहां देना है मुझे अच्छी तरह से पता है अंजली हम दोनों एक एगरिमेंट करते हैं तुम वह लेटर मुझे दे दो तुमने जो क झाल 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 प्रिया को लव लटर लिखते हो और मुझसे प्यार करते हो कह रहे हो कैसे यकिन करूं कैसे यकिन करना है वो तुम सुचो पर क्यों करना है वो मैं तुम्हें बताता हूँ अंजली एक आम का पेड़ है और उस पे सिर्फ एक ही आम है वो हाथ नहीं आता इतनी उचाई पर है वो अगर चाहिए तो हम क्या करेंगे पास में उसे मारने के लिए कोई पत्थर है की नहीं ढूंडेंगे पर दूर से देखने वालों को ये लगता है कि ये उपर के फल को छोड़ कर नीचे क्या ढूंड रहा है बड़ एक्चुली फल जितना ज़रूरी है उसे मारने के लिए पत्थर भी उतना ही ज़रूरी है इस कहानी में पत्थर प्रिया है और फल तुम हो अगर मैंने की लेटर प्रिया को दे दिया होता तो तुम नहीं देती मुझे पता था अंजली यहां से प्यार करो तो यहां पता लगता है सुनो कल सुमें याद से मुझे नौब ज़र उठा देना इतनी जल्दी उठेगा नीद नहीं पुरी होगी अगर इस उमर में महनत महीं करेंगे तो फिर कप करेंगे डाड मजा कर रहा है नहीं डाड आपको रोटी दे रहा हूँ यह बता तुने खाने और सोने के लिए ही जनम लिया है क्या क्यों जी खाना काते से में भी आपकी डाट खानी पड़ेगी क्या आपको परउस दो अंजली को आने दो वो बाहर गई हुई है हाई डाड़ी यह क्या अपने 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 खाना नहीं खाया यह कह रहे है कि तुम्हारे साथ ही खाएंगे पर तुम सॉरी डाड मुझे भूख नहीं है गड़ नाइट निकालो आजकल इसके फेंड कुछ ज्यादा हो गया है और खाना कम यह क्या इस वक्त यह क्यों आया हो उस दिन आइसक्रीम खाने के लिए पैसे लिये थे ना वो देने के लिए आया हूँ पैसे का है एक्चुली वो अभी तो नहीं है दो दिन का टाइम दो की तो दे दूंगा यह कहने के लिए आया हूँ मेरे इतने बास क्यों आ रहे हो शाम को जो खेल रहे थे वो फिर से खेले शरम नहीं आती क्या प्यार है न पर प्रिया अरे इतना क्यों शक है तुम्हें शक नहीं है डर है क्यों मेरे पास ब्रेन नहीं है इसलिए चॉकलेट खाती हूँ इसलिए बोर होकर छोड़ दो कि इसलिए पगली मा पिता और अंजली कभी बोर नहीं करेंगे ओहो दो बच गए और एक घंटे बाद तीन बच जाएंगे अगर यहां किसी ने तुम्हें देख लिया तो तुम्हारी शादी कर देंगे इसलिए तो मैंने तुमसे प्यार किया है ओहो जाओ ना रिशी प्लीज तुम्हारे घर में डॉगी है क्या आते समय तुम्हें देखा नहीं क्या अगर देखा होता तो आता है नहीं कुछ नहीं करेगा जाओ थोड़ी दे रुख जाओ, उसके सोने के बाद चला जाओंगा वो नहीं सोएगा क्यों, उसे कोई हेल्थ प्रॉब्लम है क्या वो सब मुझे नहीं बता, तुम यहां से जाओ ना रिशी, प्लीज मैमानों को इस तरह से भगाती ही हो क्या एए दॉघट नहीं ext greenhouse झाला रिपान ए从 wildlife थाicular सी भगान। मैमान। मैमानों कुम जाओ जाओवाई का वीज़ब्लम है आपको प्राइब कर दोगी इसके बाद लाइफ में कुछ नहीं मांगोंगा क्या हुआ इसे तोड़ा पीछे बुला लो मुझसे दो साल सीनियर हो फिर भी एक डॉगी को नहीं समाल सकते टाइम देख के बदला ले रही हो नहीं और हमारा क्या है वैसे भी आप तो हमारे सर है न नहीं, कल से मैं ही तुम्हें मैडम कहकर पूरे कॉलेज में घूमँगा फिर गर्फरेंट, कोफी कट कल से तुम्हारे सिवाय सारी लड़किया मेरी सिस्टर से तुम्हारे बैक्स मुझे उठाने होंगे ज़रूरत नहीं है, तुम्हें भी मैं ही उठाऊंगा इसे पीछे बुला लो तुम्हारे पैर बढ़ता हूँ मेरे नहीं, उसके पढ़ो क्योंकि वो मेरी बात भी नहीं मानता है क्यों, लैंग्विज प्रॉब्लम है क्या वो हमारा कुद्धा है ही नहीं पढ़ोस वालों का है, बाहर गए है, इसलिए यहां ठोड़ गए है डायान कहीं की बाई उसके बाद क्या हुआ तभी लग की लिए एक डॉगी आगई तो उसने मुझे छोड़ दिया वरना आज सेम डिसकेशन हमारा हाउस्पिटल में हो जाता मुझे पता नहीं था तुम्हें डॉगी से इतना डर लगता है मुझे लगा तो मजा कर रहे हो मजा कर रहा हूँ उतने पास से उसका चेहरा देखने पर कितना डर लग रहा था पता है I'm sorry रिशी ऐसे कहते हैं क्या I'm sorry रिशी ऐसे ही कहते हैं क्या तो फिर कैसे कहूँ ऐसे कहते हैं वो सब अभी नहीं तो फिर कब इस तरहे खुले आम सब के बीच अच्छा नहीं लगता न तो कहां अच्छा लगेगा समंदर के पास जहां ठंडी हवा हो उची उची लहरे हो और वो लहरे आकर हमारे पेरों को चूर रही हो दूर चांद हो और पास तुम हो पीच पीच में हमें छूती हुई हावा ऐसी जगे होगी तब अचली अब सडनली समंदर को हैदराबाद में लाना मतलब थोड़ा तो मुश्किल वाला काम है मतलब बहुत ही मुश्किल है कम लेट्स को मैं अब ही आता हूँ अंजली चलो चलता है हमें तो राइट भी जाना है मुझे रास्ता पता है कहां जा रहे है रिशी अरे बताता हूँ मुझे एरपोर्ट क्यों ले आए तुम ट्रेन पकड़ने के लिए अहो कहां जा रहे है हम इतने क्यूरियोस क्यों हो रही हो सेंट क्यों तस मिरिट में हजार बार पूछ लिया बॉंबबे के फ्लाइट कितने बज़े है इस प्रिपेट टेक्सी आपका नाम क्या है रिशी कहां जाना है बैंट सेंड गाड़ी का नंबर डबल फो तू फफ़ाइव थैंक्यू झाट बार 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 के फ़िवें समंदर के पास जान ठंडी हवा हो तूची उची लहरे हो और वो लहरे आकर हमारे पैरों को छोड़ रही हो दूर चांद हो और पास तुम हो और बीच बीच में हमें छूती हुई हवा तूची बश्यूब अब तक सोई नहीं क्या अरे तुमने कॉंटेक लेंसे इतनी जल्दी क्यों निकाल दिये अरे दिन भर तो कॉंटेक लेंस पहनती हो कम से कम रात में चश्मा तो पहनी सकती हो ना चश्मा लगाने से बुढ़ी लगती हूँ ना मैं अरे नहीं लगाओगी तो पती को ससुर जी बोलती हो अच्छा लगता है क्या सुनो लेंस निकालने के बाद अपने कबरे से बाहर मताया करो समझ गई ना ठीक है अरे वहां नहीं यहां चलना है वही तो आ रही है शादी से पहले तुमारे पिता नहीं कहा था कि मेरी बेटी को चश्मा है पर पूरी की पूरी अंधी ह ये बात मुझे नहीं बताई थी हलो हलो विश्वनात मैं चंदर शेखर बोल रहा हूं हाँ शेखर क्या हल चले कुछ नहीं यार तुमारे मेनेजर ने तुमारे लिए मेरे हातों एक पारसल भेजा है हाँ फ्लाइट से उतरते हैं एरपोर्ट पर मैंने अंजली को देखा मै मैंने सोचा तुमारे बेटी को ही देदू लेकिन तब तक हो कहीं चली गई कल मैं आउफिस में भेजवा देता हूं बाई हाँ बाई हाँ बाई हलो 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 अनू मैं अंजली का डेडी बोल रहा हूं अंजली तुमारे घर रहे हैं आज तुम्हें अंजली से मिली ही नहीं ओके बेटा गुड़नाइट हाइ डारी अरे हाई कहां से आ रही हूं तुम आनू की घर पर थी डारी है ठीक हाओ खाना काते है वो जित कर रही थी इसलिए डिनर मैं ने वहीं कर लिया कोई बात नहीं देर हो रहे हैं जाके सोजा। नाइट या फिर नाइट नाइट विश्वनाद बूल रहा हूँ। सर, अंजली शाम को एपोर्ट गई थी, वो क्यों गई थी, उसके साथ को था, मुझे सारी इंफर्मिशन चाहिए, मैं बताता हूँ सर आपको, मैं वेट कर रहा हूँ, सर, मैं सार्धी बोल रहा हूँ, हाँ बोलो, अंजली शाम 6.45 के फ्लाइट से, अपने फ्रेंड के साथ मुंबई गई थी, 7.45 पे मुंबई पहुचे, वहाँ एरपोर्ट पे प्रिपेड टैक्सी लिया, टैक्सी नमबर, MH01-4425 सर, ड्राइवर से हमारे लोगों ने बात की है, वो कह रहा था कि उन्होंने फरनीचर वाले से दो टेबल और दो चेर लिया था, सनन से रस्टोरेंट से खाना भी लिया था उन्होंने, उसके बाद बैन स्टैंड गई और 45 मिनिट तक वो वही थी, क्या किया वहाँ, डिनर, डिनर किया सर, फिर 9.45 के फ्लाइट पकड़ कर 10.45 को हैदरबाद आ गई, उसके दोस्त का नाम क्या था? टिकेट पे रिशी करके लिखा था सर, रिशी सर, एनिधिन एल्स सर, रिशी, मैंने पहले प्रिंस्पल से कहा था, क्या का था, कि सब के लिए बॉल खरीद दो, माने ने, अब देखो तो एक बॉल के लिए सब कैसे लड़ रहे है आपस में बेवकूफ वो गेम है यार्ड किसी ने देख लिया तो हमारे कॉलिज की बेशिती हो जाएगी बहुत देर बात पता चला अब प्लीज आप थोड़ा बूलीं यहाँ नहीं सर इफ लोट में चल लेंगे थोगा हलो अगल रिशी क्या करते हो डिगरी का फाइनल यह रहे सर पढ़ाई करने के बाद क्या सोचा है शादी करने का सोचा है उसके बाद क्या करोगे हनीमून पर जाओंगा और उसके बाद उसके बाद क्या होगा मतलब बच्चे पैदा होंगे बड़े हो जाएंगे उनकी भी शादी करवाएंगे वो भी हनीमून पर जाएंगे उसके बाद उनके भी बच्चे होंगे उसके बाद तो शायद हम नहीं होंगे जिन्दगी में प्यार शादी बच्चों के अलवा और कुछ नहीं है क्या किसी की लाइफ में इससे ज़दा क्या होगा अंकल? होता है, अगर जिंदगी में कुछ हासिल करने की जिद हो तो जरूर होता है तीस साल पहले मैं इस शहर में अपनी बीवी और एक सूटकेस के साथ आया था उसके मंगल सूतर को बेच कर मैंने बिजनेस स्टार्ट किया आज करोणों कमा चुका हूँ मैं, ऐसे अमबिशन्स नहीं है तुमारे आपका बेटा क्या करता है अंकल? मेरे कंपनी में वो एमडी है ये क्या अंकल? आपके हिसाब से आपके बेटे की शादी होने के बाद हाथ में एक सूटकेस देकर बीवी के मंगल सूतर के साथ रोड पर भेज देना चाहिए था ना? हमारी लाइफ की तरह सब की जिन्दगी हो ऐसा कैसे सूच सकते हैं? सर, एक इंसान रिक्षा चला कर करोड़ पती बन गया इसलिए अपने बेटे को नई रिक्षा चलाने के लिए देना ये तो बेवकूफी है न सर? हम अगर दस कदम चलेंगे तो हमारे बेटे को ग्यारवे कदम से शुरुवात करनी चाहिए पर फिर से पहले से स्टार्ट करने को कहना करेक्ट नहीं है सर सोचा था मेरी बेटी ने तुससे प्यार किया और वो तेरे साथ मुंबई तक गई तो इसका मतलब उसका दोस्त जरूर एक समझदार लड़का होगा पर तुससे बात करके पता चला कि तु तु बेवकूफ है तु मुझे पसंद नहीं आया कोई बात नहीं सर हंचली को पसंद आया गया न उतना ही काफी काफी नहीं है एक लड़की से प्यार कर I love you का greeting card देना काफी है लेकिन उसी लड़की से शादी करने के लिए बहुतों को वेडिंग कार्ट देने पड़ते जिसमें काफी खर्चा होता है इतने पैसे हैं तु मारे पास प्यार करने के लिए पैसे चाहिए उसे पालने के लिए चाहिए कितने आईसक्रीम मागे तो पारलर खरीदने जितना डिनर मागे तो रेस्टरेंट खरीदने जितना 19 साल की बेटी के पसंद के लिए एक पिता की 40 साल की मेहनत जितना मेरे इतना मैं हर रोज लाक रुपे कमाता हूँ तुम अपनी पूरी जिंदीगी में एक लाक रुपे कमा के दिखा मैं अंजली की शादी तुमसे कर दूँगा वरना इस सूटकेस में करोड रुपए है इसे ले लो और थे मेरी बेटी को कभी दिखना भी माँ Now the ball is in your court I'm always right Dad, Dad हमारे milk powder के लिए मैंने एक अच्छा caption सोचा है आप अगर वो line सुन लेंगे तो हमारे product के लिए line लग जाएगी और अगर ऐसे बेचा तो नहीं खरीदेंगे पहले क्या सोचा है वो बताओ अपना idea बाद में बताऊँ इस milk powder से आप बच्चे के बढ़ने के लिए सारी चीज़े खरीद सकते हैं सिर्फ मा के प्यार के लावा कैसा है डैड हम अच्छा नहीं है क्यों? हम बेच रहे है milk powder मतलब मा के दूद को डबे में डालके बेच रहे हैं यानि हम मा के प्यार को नहीं बेच पा रहे है वो लाइन बदल दे इस powder से अपने बच्चों को बढ़ने के लिए आप सारी चीज़ें खरीच सकते वो भी प्यार के साथ हम क्या किया बता? मैं तुझ से पूछ रहा हूँ तेरी चेन कहां गई बता? क्यों जी? क्या हो गया? क्यों चिला रहे हैं आप? तुमें सिर्फ मेरा चिलाना नजर आता है उसके करम नजर नहीं आते? अब क्या किया उसने? क्या किया? ये देखो उसने चेन को बैंक में गिर्वी रखे पूरे 20,000 का करजा लिया है सुबह बैंक वाला दुकान पर किष्ट मांगने आया था इतने पैसे तुझे क्यों चाहिए थे? जब तक करजा चुका नहीं देता तब तक बात नहीं करेगा क्या? गुस्सा आ रहा है क्या? तेरे गुस्से से ज़्यादा तीजी से करजा चुकाने के लिए बैंक वालों का मुझे लगातार फोन आ रहा है कल जब तु कुछ कवाने लाइक हो जाएगा ना तब खर्चा करने की सोचना समझे और ये बात मत भूलना कि तरे पापा की सिर्फ किराना की दुकान है सुन मेरे बच्चे मेरे ही सामने किसी नालाइकी वाली हरकत करें ये बात मैं बिल्कुल नहीं सह सकता हूँ आपको सैने की कोई ज़रत नहीं है वो करजा मैं चुका दूंगा अरे? तुमने मुबई चाने के लिए अपनी चेन की रभी रख दी थी ना? क्यों रशी इतना खर्च करके? सारे पैसे वाले खर्च नहीं करतें खर्च करने वाले सारे खुश नहीं रहतें पर मैंने उस दिन खर्च के हुए एक एक रुपीय का दस-दस रुपे चितना इंजोई किया I'm happy पर तुम्हारे जारी तुम्हें इतना डाट रहे थे तो मेरे पापा की डाट तो मैं दस मिनिट में भूल जाओंगा अंजली पर तुम्हारे साथ बिता हुए वो पल तो हमेशा याद रहेंगे न रिशी अगर बुरा ना मानो तो मैं चाहती हूँ कि इस वाद दर रियाट ना करो पर फेर भी अपने आपको रोप नहीं बारे ही रिशी जो कुछ भी वो हुआ उसमें मेरी भी खरती थी इसलिए ये तुम्हारे डाटिक को इस तुम भी मेरे पापा की तरह मेरे चैन के बारे में सोच रही हूँ मेरे मन के बारे में नहीं सोच रही हूँ अब तक मैंने पापा नहीं मुझे डाटा तो मुझे हर्ट नहीं हुआ जब भी दिखती हो तो मैं पैसे मांगता हूँ इसलिए ये भी मैंने पैसों के लिए किया है सोच रही हो कियो अंजली तुमने ऐसा सोचा पैसे वहले सब इसी होते हैrd क्या तुम्हारी तरह उत्फ फ़ारे पापर की तरह क्या प्लीज तुम्हारे नजर में मेरे पापा डस्ट है अब मैं वह वह 20 जार नहीं लाके दूगा तो मुझे मईरे घर से निकाल देंगे एक पैसे वाली लड़की से प्यार किया है गल्ती की मैंन है हलो यह क्या है बोर्ड यह क्या है रोड इस बोर्ड के नीचे इस रोड पर गाड़ी पार करने के हिम्मत कैसे हुई बाइक पाक करने के लिए हिम्मत नहीं स्टेंड चाहिए मजाग कर रहे हो बक्वास मत करो जल्दी फाइन बरो कॉलेस की फीस नहीं बरता फाइन क्यों बरो स्टुडेंट हो क्या पचास रुपे दोगे चल जाएगा पुलिस वालोगों मैं करजा नहीं देता भाई ये करजा नहीं है भाई तो फिर रिश्वत है अरे भाई कुछ ना कुछ तो देना ही पड़ेगा न कितना देना ये इंपोर्टन नहीं है क्यों दे ये इंपोर्टन है लिखूंगा तो सौ लगेंगे, पचास दे दो क्यों दूंगा पैसे, गाड़ी चलाओ तो रिश्वत, रोको तो रिश्वत, खड़ी करो तो रिश्वत, होर्ड मारो तो रिश्वत, कब तक लूटोगे पप्लिक को तू रेजुलेशन कर रहा है क्या मजाग करेगा तो रिश्वत हो जाएगा, गाड़ी पुलिस स्टेशन ले जा रहा हूँ, कल कोट में फाइन भरके गाड़ी ले जाना, तब पता चलेगा पचास रुपे मांगरा वो भी नहीं दे रहा है आऊंगा सर, कोट ही नहीं, हाई कोट भी जाऊंगा, नयाए के लिए कुछ भी करूँगा, किसी को रिश्वत नहीं दूँगा सर मैं क्यों बे, क्या हुआ नो पार्किंग में बाइक खड़ी की तो रिश्वत मांगता है वो और एक बाइ रिश्वत खा तो तड़ी उंगली तोड़ दूँगा, समझे नयाए के लिए अपनी जान भी दे दूँगा, सर मैं पागल हो गया क्या तू, गाड़ी स्टेशन पर चली गई तो कोट, फाइन, नियूसंस उसने जो मांगा है वो उसे दे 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 ना किसी और की गाड़ी के लिए मैं क्यों दूँगा, तो फिर वो गाड़ी मेरी नहीं है, गिरी की है, गलत है न ये तो, क्या गलत है उस दिल सो रुपे मांगा तो अकड दिखा रहा था, अब कोट जाएगा तब पता चलेगा उसे कितना कमीना है भे तुँए, कमीना भी मैं अच्छी क्वालिटी का हूँ अच्छा वो छोड़, अंजली और तेरा ब्रेक अप हो गया, मैंने सुनाए इतना खुश की हो रहा है भे तू अरे मैं तो सिर्फ खुश हो रहा हूँ, मुर्ली ने तो पार्टी दे रखती है सबको वैसे तुम्हें छोड़ने के बाद अंजली अनौरम जाके भगवान के पूजा कर रही है कली अपने फैमली के साथ ट्रेन से रावाना हो गई घर जा रहा है ना छोड़ देखा क्या हाँ चल रास्ते में एक छोटा सा काम है वो करके चलेंगी तो तुझे कोई प्रॉब्लम है क्या कोई प्रॉब्लम नहीं है क्यों बे मुझे बच्चा समझ के जाधा दूर तो नहीं ले जा रहा ना अरे नहीं यार ऐसी मजा कर रहा था वैसे दिमाग बले बाइक से जाधा दूर नहीं जा था इसलिए अनावरम तक जा क्या आते हैं अनावरम? गाड़ी रोप मुझे पैदल घर जाना कपड़े नहाने वालों को चाहिए होते हैं तुछे क्यों चाहिए ज्यादा रोम जाके आता है क्यों रहे लाइसेंस है क्या नहीं है क्यों अरे वह हाइवे पे एक सार आठीयों की चेकिंग होती रहती है कही फंस गय तो यूढे अन क्यों पॉला ता ना जा फाइन देदे टो को रको रे गाडसे में लगा साइट में ल१ाए श्यूहिथ के पास नयसेंस क्या घर पर तो फिर रोडकर क्यों हूं रहे है क्यों आरसी बुक है क्या लोगों से फाइन लो अलो, excuse me sir, ग्रहन बाप जी के बार में पताएगा, मैं उनका दामाद हूँ, क्यों? बहुत डर लग रहा है, जो पैसे थे उसमें से आधे आठी वादे ने ले लिए, अगर पेट्रोल खतम हो गया, तो क्या करेंगे, भाई, मुह बंद कर पनाउती कही कहा, अभे कोई अच्छी बात भी निकलती है तेरे मूँ से, वो मुहें की गटर है, गटर? मैंने बोलता तो पिना पेट्रोल के पहुंच जाता क्या, और दूंगत, अज़ा ठीक है सुन, पानी पीके वो बोतल फेकना मत, पास में कोई पेट्रोल पंप हो तो उसी में पेट्रोल भरा लेते हैं, इसे मोड के फेक देना चाहिए, वरना इसी में दुबारा पानी पिलाते हैं, हाँ क्या बोल रहा था? अप और यार यह पॉलए थे तो गूंडा है इसे मेंटेन करने के तो पुरा पेट्रोल पंप चाहिए अच्छे अरह बां एक्सक्यूज में रूम नहीं है बारवादे तो ये बोल रहें कि 200 रूम यहाँ पर है रूम नहीं है, मतलब रूम खाली नहीं है मैंने excuse कहा room पूछने के लिए नहीं फिर क्या चाहिए तुम्हें? छोटी information चाहिए पैसे लगेंगे कितने? 100 रुपए आप क्या करें? वो 100 दे दे ये क्या पैसे बांद के रखे चोरी के है क्या? ये भगवान के लिए है एए क्या कर रहा हूँ? एक बार भगवान के लिए बांदिया तो खोला नहीं चाहिए ये नहीं खोलूँगा तो तुम अपना मूह नहीं खोलूँगा अरे पहले उसे जेब में रखो तुम जो पूछोगे मैं बताऊँगा यहाँ पर विश्वनाजी नाम के हैदराबाद से एक बड़े बिजनिसमेन आये है वो फैमिली के साथ रहते हैं कौन से रूम में रहते हैं पता चलेगा? इतने पैसे वाले लोग यहाँ क्यू रहेंगे? तो फिर कहा रहेंगे? बगल में ही स्पेशल कॉटजेज हैं वहाँ होंगे जाकर देखेंगे आपको शूगर है क्या? है बीपी? वो भी है ऐसी इंफोर्मेशन के लिए सिप शूगर या बीपी नहीं कैंसर और एड्स भी हो जाएगा आपको अब है रुक यार क्यों भाई अब क्या करें? जो भी घर दिखेंगे उसका दर्वाजा खट-कटाते ऐसे दर्वाजा खट-कटाना नहीं ने तो लोग हमें खट-कटाएंगे एक बार आईने में देख मजदूर की तरह दिख रहे हैं तू तो फिर भी ठीक है मैं तो बिल्कुल चोर लग रहा हूँ अगर किसी हवालदार ने देख लिया तो पक्का अंदर कर देगा मुझे नना मुना राही हूँ देश का सिपाही हूँ बोलो मेरे संग जैहिंद जैहिंद अरे बापरे अबे तेरी तो काली जुबान है तू जो कह रहा है वही होता जा रहा है तू कल रात को मंदिर में दो लोगों के गले से नेकलेस तुम लोगों नहीं चोरी किया पुलिस जी हमें वैसा मस समझे चोरों को हमने फिल्मों के लावा कहीं नहीं देखा है नाम आपका नाम हमें पता नहीं है तुम्हारा नाम बोलो रिशी वीर विंकेटेस सचिन नरायन प्रसाद कुमार संतुष सामरा है सर्फ तुम्हारा नाम पूछा है पांडू पांडू? वो क्या है कि बच्वन में सब मुझे प्यार से पांडू बोलते थे बड़े होने के बाद मेरा नाम बदले ही नहीं वही रह गया मैं क्या करूँ सर् पांडू? तुम यहां क्यों आए हो? टाइम ठीक नहीं है इसलिए वैसे हम लोग गनाराम से आये हुए है और क्या है कि हर साल हम यहां दर्शन करने के लिए आते हैं है सर्विकमार, आपको पता है कि Hello Brother रा Hello Brother को उसी तरह। वह शहां लोग बाहर आए तक हाम आकर खर माहरा भागवा तुम्हारा बाई क्या? Blues मुझे कुछ समझ में नहीं और तुमैंडिक़ मैं भाग। तुम्हारे पापा क्या? नहीं मेरा भाई, आगे चोर पीछे लड़ू, आगे चोर पीछे लड़ू, आगे चोर पीछे लड़ू, आगे चोर पीछे लड़ू, अचाना को गिर गया, कौन चोर? नहीं मेरा भाई, तुम्हारे भाई क्यों भागा? उसे दोड़ना पसंद है तब इसे हर साल उसे ढूंडते हुए मैं आ इस मंदिर में आता हूं सर तो उसे चोर को क्या? नहीं अपने भाई को सर वो देखिये कौन तुमारा भाई है क्या? नहीं तुमारा इस्टेशन वो क्यो? वो अगर यहां कभी आये तो उसे एक कार्ट दे दीजेगा सर तो चोर को क्या? नहीं मेरे भाई को तियरी तो मुझे बोल रहे हो क्या? नहीं उसे विशु आल दी बेस्ट थैंक्स अरे? कौन है? अंधेरे में सब अंजान लोगी दीख रहे है पैचानवाला कोई देखी ने रहा है अरे अंजली काओ तुम यहां आकर भिकारीयों कितरा घूम रहे हैं हम तुमारे लिए नमस्ता अंगे सर्ची हमें एक्जिकीटिव आफिसर ने भेजा है कल सुबा आपके दर्शन सद्येकर परसाथ तक सब कुछ देखने के लिखा है सारी अंधेरा है ना दिखाई नहीं दिया अंधर आये वैसे वो वो तो आप क्या कर रही थी मैं ठीव देख लेगी आये मैं ठीक है गुस्सा कम हो गया ताटना और सौरी कहना ये तो तुम्हारी आदत ही है ना इस बार सौरी कहने के लिए नहीं आया हूँ अंजली तो फिर उस दिन मेरे गुस्से की एक वज़े थी ये बताने आया हूँ अच्छी बात है तो फिर खाने का क्या करेंगे जी हम सब तो कल उपास करने वाले हैं इस बारे में हम बाद में बात करेंगे अंजली अभी टाइम नहीं है क्या ताकत नहीं है सुभा से पेट में खाना नहीं गया है गाड़ी में पेट्रोल नहीं है, जेब में पैसे नहीं है, हालत कुछ ठीक नहीं है, अगर तुम मुझे हजार दोगी तो, तुम मैं है हैदराबाद पहुचते ही दे दूँगा, प्रॉमिस, तुम मेरे प्यार के लिए इतनी दूर तक आये हो तो, तो क्या मैं तुम्हारे प जरूरी है ना, अगर मिले तो प्लेट और स्पून भी खा लेगा, पीस, सिर्फ गुड़ नाइट, पैसे दिये ना, तुम नई सुधर होगी है, चै, इसलिए कल सते नारायन भगवान का अफरत करेंगे, मेरे सासुमा तो पांस तरह की पुजा करवाती है, आप आना चाहे कि मैं वहाँ जाकर भगवान को देखू, ऐसा मोगा मिलेगा क्या दुबारा, मेरे पती तो पता नहीं पूजा में बैठेंगे या नी, मैं अकेरी बैठेंगे तो चलेगा ना, अच्छा अपर आपको दस पाकेट प्रसाद का एक्स्टर चाहिए होगा ना, कुछ हुआ है क तुम्हारा एक भाई है ना, आपको और कुछ चाहिए, दो कॉफी, अखेले हो फिर दो कॉफी क्यों, कल नहीं पीती है कल की भी, हे, आपको क्या चाहिए सर, इडली के बेना एक प्लेट चट्मी, सबसी के बेना एक प्लेट पूरी, चीनी के बेना एक कप काफी, तो फिर इतना दिखता है ना, बिर्कू सर, तुछ साल पहले हनावरा माते में बिचल गाई थे ना, एक्जेक्टी सर, एक्जेक्टी सर कह रहा है, वहाँ तेरा भाई स्ट्रीट लाइट के नीचे टॉस लाइट पकड़े के तुझे ढूंड़ा है, और तु यहाँ पर बेटा खान आँगा, अबे, अंजदी के लिए यहाँ तकानि की क्या सब्रती, अबे इतने खर्चे में तो कोई नई लड़की मिल जाती, तु बोड़ नहीं हो रहा है, क्या, ऐसे क्यों घूर रहा है, तु गुस्से में बात कर रहा है, गुस्से का कारण क्या है, सूच रहा हूँ, ठ पूर्व के समय में सारे महर्ष सादू भी उनके गुरू की तरह होने वाले सूत्र महर्ष की तरह उनको नमस्कार करके इस कल्यूग में होने वाले मानों को सारी तकलीफों से और सारी समस्याओं से और सारे पापों के मार्ग को खतम करने वाला मार्ग यहीं पर है और ये भी कहते हैं कि ये सूत महर्षी को नमस्कार करके सारे महर्षी ने जब ऐसा पूचा उन्होंने कहा कि अगर तुमारे मन में कोई बी संदे हो तो उस संदे को मिटाने के लिए महर्षी ज़र्टी पर आएंगे और भूमी लोक में वो तुम्हारी तकलीफों को देखेंगे और वो मनुष्य को उसके संसकार से ओगत कराएंगे सत्यनरन स्वामी जी का अगर तुम व्रत रखोगे तो तुम सारे पापों से मुक्त हो जाओगे ऐसा वो तुमें बोलेंगे और उनका व्रत रखने से जीवन में जितनी भी बाधाय आती है वो धूर हो जाती है इसलिए सत्यनरन स्वामी का व्रत रखना बहुत ही महत्रपूर कहा जाता है सत्यनरन स्वामी जी का परसाद जरूर चकना चाहिए उसे हटाना या उसे रखना नहीं चाहिए इस कहानी से आपको जो साक्ष मिलता है उसे अपने जीवन में जरूर उतारिए और जीवन के सही मार्दर्शन पर चलिए ऐसा प्रभू ने कहा है सत्य नरान की कता सुनने से घर में लक्षमी आती है घर में वैवो बढ़ता है यश बढ़ता है कीरती बढ़ती है ऐसा प्रभू ने कहा है हाँ सब सामने देखे स्माइल करिए स्माइल थोड़ा पीछे थोड़ा पीछे प्रसाद लेकर बांगे थोड़ा सावर पीछे और पीछे जाओ कि तो फोटो अच्छी आई ये क्या है क्रियेटिव काम तू क्यू कर रहा है फोटो निकलवाने के लिए वेंति करनी होगी क्या आईए प्लीज ठीक है सब लोग स्माइल कर रहे हैं ओके देखा कितिया ची तरह से खीच है वो तो ठीक है पर कैमरे को ऐसे घुमा के स्टेट खीचता तो और अची है आव बेटी चलि पूर होगी पानी में पैसे डालने पर मन की इच्छा कैसे पूरी होगी पंडी जी दूद में शक्कर मिला आते हैं तो मिठास क्यों बढ़ जाती है नमक डालने से नमकीन क्यों हो जाता है कोच चीजों की वज़य नहीं होती है मन चाहिए बेटा डाडी इसमें पैसे डालन अभी तो आपने कहा कि मन नहीं कर रहा तो फिर पैसा क्यों डाला अभी भी नहीं मन था पर मेरी बेटी ने कुछ मागा है वो उसे मिल जाए इसलिए डाला वैसे पंडी जी मेरी बेटी भगवान को मानती है और मैं उसकी आस्था को और कितना इंतिजार करेगा मैं उसके पापा को बहला कर यहां से ले जाता हूँ तू चुप चप इस बीच उसे बात कर ले उन्हें जुदा करना पड़े तो मैं बात नहीं करूंगा तो ही अच्छा है वैसे भी यह मुझसे तो पापी होगा ना अरे मैं पेट्रोल भर आगे आता हूँ ठीक है मैं यहीं पर वेट करता हूँ कोई बात नहीं तो हैदराबाद निकल जा सॉरी वेट करेगा बोलता है स्टाइल तो देखो ना अगर चले ना मगर चले बस कहर चले जब आए सिंगम सिंगम है पागलिया क्या बात है तुमार तुम्हारा भाई क्या खा रहा है कितना खा रहा है वो भी माही हो है मतलब तुम पांडू हमेशा तुम ही को नजर आते हो पांडू क्यों मुझे अज तक नजर नहीं आया लगडू इस सवाल का तुम्हें जवाब चाहिए क्या अब भी चाहिए इधर चाहिए इसी वक्त जर फस्ट गेर में डालतो या अबे किसने तुझे पुलिस में दोक्री दिया है दो दिन से यही कपड़े पहन कर घूम रहा हूँ मुझे तो पहचान नहीं पाया चोरू को क्या पहचानेगा अबे बसे एक बात बता आया हर साल कोई आनावारम में बिना काम के क्यों अबे मेरे जैसा है कि आदमी इस दुनिया पर बोज है दूसरा हो जाएगा तो क्या होगा कभी सोचा नहीं क्या फिर लट्डू आपको नहीं मिलेगा क्योंकि ऐसा कोई है भी नहीं चल बे तु अबे रुक बे तेरे चिलाने से मैं नहीं रुका चोर को चिला करने दोड़ अच्छा नहीं बीतेगा सुबह से लेके शाम तक उथल पुथल बनी रहेगी और अपेक्षाई और उपेक्षिताई मिलेगी तुनिये रिशी आ गया है कहां चला गया था तू दो दिन से हम कितने परिशान होने थे पता है पता है रिशी अनावरम जाकर आया है आ गया क्या देखा तेरे आने की वज़े से पापा कितनी खुश हो गये है इसे खुशी नहीं दुख कहते है क्यो और अनावरम जाने वा तो फिर गया क्यों था लिखने की मनत मांगी थी पास होने की नहीं इसलिए जाकर आ गए यह बहुत अच्छा है अरे इसमें तो मेरा सिर्फ पैर ही दिख रहा है मेरा चहरा कहा है जी फोटो का तो ऐसा ही है जैसा पूँ होगा वैसी फोटो आईगी मतलब आप यह नहीं मानेंगे कि आपको फोटो कीछती नहीं आती है तुम भी न फोटो अची ही तो है दिखाव क्यों मेरे लिए रिष्टा देख रहे हैं पस्सकी कमी थी डाड यह जला के देखो सब दिखेगा अरे यह क्या है मंदिर अधाई है नस्दीक से निकालेंगे तो तना ही आएगा अच्छा पूरा लेने के लिए शहर से बाहर जाना होगा आज के बाद मैं किसी की फोटो नहीं यह तुने सही सोचा है मेरे लिए कोफी लेकर आएगा वैसे फोटो अच्छी है यह यह यहाली देखिए तो इन्हेलो वह फोटो देखिए तो अंजली कहा है पहले स्टाफ को भेज़े सर हाँ ठीक है हाँ ठीक है ठीक है ठीक है आप फोल कर देंगे तो मैं भिजवा दूँगा हाँ राइट हाई अंजली हाई हाई हलो आटी तुम ठीक तो हो ना बेटा आज का घर पर क्यों नहीं आती टाइटल के बिना दिखने वाली यह लड़की कौन है जिससे तुम बात कर रहे हो मुझे बताओगी क्या यह अंजली है रिशी के पापा है वो मेरी बदना सीगी यहां क्या कर रही हो बेटी कोई होटल में क्यों के नीचे बेटा रिशी अपने जर्शन दूब वह क्या है पापा खाना खाने आये हो क्या इस होटल में नीचे भी सब करते हैं क्या अरे नहीं नीचे सो का नोट गिर गया था ना वही निकाल रहा हूं जूट तो तुने बहुत अच्छे से बोला बेटा लेकिन सो की करो ना जाओ ना प्लीज महाशय आप भी जाएं तुम बैठो तुमने अपना नाम क्या बता है अंचली तुम दोनों के बीच आखिर चल क्या रहा है शादी करने की सोचरे हो क्या हम भी अक्षट डालने की सोचरे हैं ना हम ओके तुम्हें खाना बनाना आता है कि नहीं मेर बरतन धोने आते हैं मेरे कर में काम वाली बाई है कम से कम कपड़े धोने तो आते होंगे ना मेरे कर में वाशिंग मर्शीन भी है कम से कम फर्ष साफ करना तो आता होगा ना मेरे कर में वैक्यम क्लीनर भी है परफेक्ट मुझे जैसी बहु चाहिए थी बिल्कुल बैसी कि मैं सब काम सीख लूगी अंकल नहीं बेटी तुम कुछ भी मत सीखना हां मैं चाहता हूँ कि शादी कवाद मेरा बेटा खाना मनाते हुए बरतन साफ करते हुए कपड़े धोते हुए नजर आए यह मेरा सपना है जो मैं पूरा करना चाहता हूँ तुम मुझे बहुत पसंद आई मेरे घर के बहु अब तुम ही मनोगी मेरे बेटे का तुमी लाइन पे ला सकते हुए अरे सुरो लड़की मुझे बहुत पसंद आगई इसे कोई भी काम नहीं आता है क्या चाहिए सर तुम बाहर जो क्यों सर तुम बाहर जो क्यों रे तुम मेरे साथ गेम खेल रहा है तेरे बारे में ठीक से एक मिनट भी मैंने सोचा उसके बाद क्या होगा ये सोचने के लिए तु नहीं रहेगा मैंने तुससे कह दिया था अगर तुने पैसे उठा लिये उसके बाद मेरी बीटी को दिखना मत तु इतना नीच है कि पैसे लेने के बाद भी मेरी बीटी का पीछा नहीं छोड़ रहा इस बारे में तो मैंने सोचा भी नहीं था करोड रुपे मिलने के बाद जिस लड़की से मैं प्यार करता हूँ उसे मैं छोड़ दूँगा ऐसा अपने कैसे सूच लिया ओके बना रहूँगा ऐसे मैंने कहा था पर आप मान कैसे गए अंकल तुझे तो मैं यहाँ चलन हो रही है उसे डॉक्टर बीपी कहते है लोग उसे गुस्सा भी कहते है मुझे करोड रुपे दे कर मेरी बेटी को छोड़ देगा ऐसा पूछने पर यही गुस्सा इससे दस गुना ज्यादा आया था मुझे पर तभी मैं पैसो से भी कहूंगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा इसलिए कह रहा हूँ पैसों से आप ब्रेड तो खरीच सकते हो पर भूक नहीं खरीच सकते हैं बेड तो खरीच सकते हो पर नीन नहीं खरीच सकते हैं और सबसे जरूरी बात मेरा प्यार नहीं खरीच सकते है अंकल आपने जब वो मुझे सूप केस दिया तब मैंने उसके चाबी तक नहीं पूछी जिसे ठंड पसंद नहीं उसे ऐसी देंगे तो क्या फैदा मेरे लिए भी ऐसा ही है इसलिए मैंने उसे वहाँ पर रग दिया है पैसे ज्यादा है इसलिए दिखने वाली हर चीज़ को खरीदने की कोशिश मत कीजिए ताज महल चार मिनार मुझ जैसे लड़के देखने के लिए हैं उसे आप खरीद नहीं सकते नमस्ते नमस्ते आप मेरा नाम विश्वनाथ है अंजली का आई आई यह बैठी है बैठी है अरे सुनो यह अंजली की प्रिता जी है नमस्ते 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 शक्र कम रखना मुझे शुगर है अंजली आपके बेटे आप तो शायद सब जानते हैं हाँ जानता हूँ मैं भी आपसे आके बात करने की सोच रहा था तुम्हारा नाम क्या है बेटी? सजादा अंकल इसके लिए रिष्टा देखा आपने? इतनी जल्दी नहीं है सर दो तीन साल के बाद देखना शुरू करेंगे अभी से देखना शुरू करेंगे तो दो साल में रिष्टा मिलेगा आपको बिना बताया आपकी बेटी के लिए एक रिष्टा लेकर आया हूँ मैं अरे इसके क्या असर होती? उस लड़के को बुला रहा हूँ देख लीजी अरे पर अभी क्यो? ना रहा है उसे लेकर रहा हूँ क्या पढ़ रही हो बेटी? इंटरमेडियर अंकल अच्छे से पढ़ना बिटी? यही है वो परमेश्वर नाम है इसका बिचारा बिना माबाब के है बच्च्पन में ही चल बसे अनाथाश्रम में ठीक से देख भालना होनी के वज़े से वहां से भाग गया था उसके बाद से ये खुद ही काम करके अपना पेट पाल रहा है महिने के दो-तीन हजार रूपय कमा लेता है शनिवार को विर्ला टेमपल के पास होता है तो गुरूवार को शिढडी साइबाबद टेमपल के पास मंगलवार को बगलवाली गली में हर्मान मंदिर पता है ना बहुत फेमस है वहां होता है भगवान को जो चढ़ावा नारियल वगएरा चढ़ते है ना उन्हें बेचने के बाद ये 500-600 रुपे एक्स्ट्रा कमा लेगा जल निकल बाहर निकल उठ जाओ यहां से उठ घर में बिठा के तुझे काफी पिला आई तो तुझे लेगता है तो कुछ भी बोलेगा मुझे सुनिए तुम चुपराओ इतनी उमर हो गई है लेकिन संसका रत्ती भर के नहीं है तुम्हारे अंदर माना तुम्हारी तरह मैं क करनों खर्च करके बेटी की शादी निकर सकता लेकिन इतना भी बदक्समां नहीं कि मेरी बेटी की शादी में किसी बिखारी से करवा दूँगा अंजली का बाप होने के ना थे मैं तुम्हें यहां पर अपने पेरों पर खढ़ा हो के बाहर जाने की अजाज़ा देता बेटी के साथ शादी करवाओगे ऐसा पूछने पर आपको इतना घुस आया फिर मेरी तरह करोड़पती के पास एक किराने वाले का बेटा आकर कहे कि आपकी बेटी से प्यार करता हूँ शादी करने है तो मुझे कितना घुस आएगा हाँ ये बात मैं आराम से भी कह सकता था कि अपनी बेटी की शादी एक भिखारी के साथ करोगे क्या पर ऐसा कहने से आप ये समझते कि मैं घुसे में बात कर रहा हूँ इसलिए उसे डिरेक्ली बुला कर पूछा तब समझ में आया आपको ये भी आपके बेटे नहीं सिखा है कोई भी इंसान आगे बढ़ने के बा पता चला कि आपका बेटा मेरे बेटी के साथ फिर से घूम रहा है तो अच्छा नहीं होगा बिलकुल अच्छा नहीं होगा वरना मेरी चाल आप सबको बहुत भारी पड़ेगी और आखरी चाल कितनी भयानक होगी उसके बारे में तो आप सोच भी नहीं सकते हैं इसलिए म येस पिषवाल ओट grilled satelli अपके पड़ के आप आपास अपाइब्मेंट है मैंने है कि नहीं पूछा मिलें ये से नहीं पूछा हैальных यह यह कर रहें से क्योरटी एकिजिआ में गबेसा मेंगत तो मैं अभी आपसे वही कहने आया हूँ, कोई भी बात करनी हो तो मुझसे डेरेक्ट भी बात कीजिए, मेरे घर जाकर दंगा नहीं करना चाहिए तो मंदर आओ, सोच रहा है, ऐसे हंगामे से डर कर मैं अपनी बेटी की शादी तुस्से करवा दूँगा, मेरे घर जाके एक भीकारी को लाकर दंगा करने से मैं डर के आपकी बेटी को छोड़ दूँगा, ऐसा लग रहा है, मेरी बेहन ने किसी भीकारी से प्यार किया होता, तो रुस्सा नहीं करूंगा बल्कि सोचूंगा 20 साल से हमारी साथ रहने वाली लड़की हमारी आदते हैं, हमारी पसंद, हमारी संसकार जाने वाली लड़की एक भिकारी से प्यार कर बैठी मतलब पक्का उसकी आदते हैं, उसके संसकार हमसे मिलते होंगे समझ भी नहीं आया असल मैं आपकी प्रॉब्लम क्या है बताओ उंकल आपको मैं पसंद नहीं आया मैं ही नहीं अंजली से संबन बनाने वाला कोई भी आपको पसंद नहीं आएगा क्योंकि आपको आपकी तरह दामाच चाहिए पार्टी में जाने वाला पचास करोड कमाने वाला थ्रीपीस सूट पहनने वाला कम बात करके ज्यादा काम करने वाला लड़का चाहिए नहीं मिलेगा मुश्किल है फिर भी पार्टी में जाने वाला लड़का मेरी तरही होगा, मस्ती करता है माता पिता को बताए बिना सिनेमा में जाता है सिगरेट पिता है दोस्तों के साथ घूँनता है अगर वो वैसा होगा तो ही सही होगा नहीं तो उसे डॉक्टर को दिखाना होगा पार्टी में जाएंगे तो आप या इसी ही रहेंगे अंकल बहुत दिन हुए होंगे न, भूल गए होंगे बस यही बताने आये था अंकल आप अंजली से प्यार कीजिए पर वो आपसे नफरत करे इस हद तक प्यार मत कीजिए यह आप दोनों के लिए अच्छा नहीं होगा यहाँ पर प्रसाद बहुत अच्छा मिलता है भावी अब कार के पास जाएए, मैं भी आती हूँ ठीक है नमस्ते आंकल हलो आंटी आंटी, क्या बात है आंटी, आप ऐसे बिहाइव क्यों कर रही है तुम्हारे पिताजी कल हमारे घर आये था क्या बात है बेटी क्या हुआ आप रिशी को जानते हैं क्या डाइडी आप रिशी को जानते हैं, ये बात आपने मुझे क्यों नहीं बताई यही सवाल मैं तुमसे भी पूछने के लिए सोच रहा था पर किसी और के बारे में हम टेंशन क्यों नहीं, इसलिए नहीं पूछा रिशी के घर पर कल आप किसी बिखारी को लेकर गए थे और कहा कि उसकी बेहन से उसकी शादी करवा दो यह सब छूट है ना दाड़ी हम जिस पर यकिन कर सकते हैं वही सच है जो सह नहीं सकते वो जूट हो तो बहुत ही अच्छा है अंजली बच्पन में मैंने तुम्हें एक टेड़ी बेर दिया था उसको अगर कोई छू लेता था तो तुम्हें बहुत उससाता था चाहे फिर वो तुम्हारी मा ही क्यों ना हो मैं भी ऐसा ही हूँ मैंने जिस बेटी को इतने प्यार से पाला अगर उसे कोई मैंने कुछ गलत नहीं किया तुमसे मैं कितना प्यार करता हूँ ये जाहिर किया और उन पर अपने घुसे को जाहिर किया उन्होंने तुझे ये बताया कि मैंने क्या किया पर ये नहीं बताया कि उस लड़के ने मेरे ओफिस में आकर कितना हंगामा किया हाँ नहीं बताया होगा कम्प्यूटर उठा के पटक दिया और सिक्यूर्टी गार्ड को ये मुझे क्या हो गया है मैं अब तक नहीं समझ पाय था, लेकिन अब समझ आ रहा है किसी और को मैंने डाटा, तो मेरी बेटी मुझ पर उंगली उठा रही है और मैं सफाई दे रहा हूँ मेरी अंजली को मैं explanation दे रहा हूँ वो भी किसी और के लिए crazy, it's crazy डादी, कभी आप ही कहते थे न हमसे जो बड़े हैं उन पर हमें गर्व होना चाहिए हमारी उम्रवालों से मुकाबला होना चाहिए और हमसे छोटे जो हैं, उनसे प्यार होना चाहिए पर रिशी पर आपको इतना गुस्सा क्यों है डादी मुझे गुस्सा नहीं आ रहा है बेटी, दुख हो रहा है, क्योंकि मेरी बेटी को पसंद आने वाला कलर मुझे पसंद है, उसे पसंद आने वाली कार पसंद है, यहां तक की आईस क्रीम फ्लेवर भी मुझे पसंद है, पर मेरी बेटी को पसंद आने वाला इंसान मुझे क्य करने वाले बहुत लोग होते हैं हम जो सही गलत करते हैं उसे बरदाश्ट करने वाले हमसे प्यार करते हैं तुम मेरी जिन्दिगी में अच्छे लोगों की तरह रहोगी या फिर प्यार करने वालों की तरह यह मुझे अभी बता दो तुम मुझसे ज्यादा प्यार करती हो या फिर रिशी से करती हो बहुत चोटा सा सवाल है यह पर मुझे जवाब चाहिए मैं अपसे बहुत प्यार करती हूं जारी और रिशी से तुम लड़कियां बहुत समस्दार होती हो सही कहा न एक पिता से तुम्हें इसलिए प्यार है, क्योंकि उसने तुम्हें 20 साल पाला है, और होने वाले पती से तुम्हें इसलिए प्यार है, क्योंकि उसके साथ तुम्हें अपनी बाकी जिन्दगी गुजारनी है, तुम्हें अगर 100 मार्क्स बाटने हूँ, तो 20 मुझे दोगी, और एट्टी उसे, कम से कम 15 मार्क्स और देकर अपने पापा को पास तो कर देते हैं। क्या देख रहो भाई तुम लोग। कुछ नहीं देखा। जब मैं तेरी उमर का था तो दिन में बारा कॉफी पी जाथा। और अब तो चार पांच के उपर नहीं होता, लेकिन सुभे सुभे उठते ही कॉफी जरूर चाहिए। सुभे सुभे ही। क्यों इन लोगों को क्या हुआ। आप चाहिए सर आपके लिए कॉफी बहुत इंपोर्टेंट लाइए। हाँ अगर मेरी बीवी बाहर गई हो तो कॉफी नहीं मिलेगी। जाता हूँ। आज क्या हो गया तुम लोगों को क्यों इतने जोड़ जोड़ से हंस रहे हो। इसे कोई कॉफी पिला दो नहीं तो हंस हंस के मत जाएगा। जाम लगा दूं क्या। गुद मॉर्निंग डाड़ी। गुद मॉर्निंग। मैंने अपनी कार्ड सर्विसिंग के लिए दिये हैं। आप मुझे कॉलेज ट्रॉप करते हैं। सॉरी बेटा एक इंपोर्टेंट काम है मैं नहीं कर पाऊंगा। अंजली से भी इंपोर्टेंट काम है। इंपोर्टेंस बदलते रहते हैं लक्ष्मी। बच्पन में तीन पहियों वाला साइकल चलाते हैं। पर अभी नहीं चलाते न। आज आटो में चली जा। आटो में? हाँ बिलकुल। उसके रास्ते मैं गया था। पर वो मेरे रास्ते में नहीं जाएगी। और वैसे भी। उसे कहां जाना है उसे पता है। कैसे जाना है ये बताने के लिए मैं कौन होता हूँ। अभी। अभी। डारी शाविय गेम? नहीं बेटी मन नहीं है। मन नहीं है यह मेरे साथ खेलना पसंद नहीं है। तुम्हें जो सोचना है सोच सकती है तुम्हें जो सकती है तुम्हें अभी तक सुई नहीं तब यह ठीक है ना ठीक है तुम्हें तक जा क्यों रही हो जाओ सोजाओ तुम्हें खड़ी क्यों हो आज मेरा बाद है राडी ओ भूल गया कल हम सब एक ग्रैंड पार्टी करते है अपने फ्रेंड्स को बला लो तुम्हें अभी है कर दो क्या हुआ अजली अपको तेकर मुच्टार लगरादारी कर में सब लूगाप से कर देकर में कर देकर में सही और सना दो कर दितात्यव कर देकर अजलने को फो सब थो प्रद激 कर दो करे भा, अबसको भा झाल झाल तुम बदल गई हुआ ऐसा कहा क्या? तुम्हारी तरह रोया? नहीं रोया? झाल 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 मधू? यस डाड? वो क्या है? एक्चली एंजली आपरिल्स के लिए ब्रोशर्स देख रहा हूँ ओ, तुमसे कुछ बात करनी है? बोले डाड मेरे बारे में सारधी को एक बात पूछनी थी सारधी को? पर मैं क्यों पूछू? आप पूछेंगे तो मना थोड़ी करेगा मना तो नहीं करेगा पर सारधी को कहने के अलाबा पूछनी की आदत नहीं है क्या डाड? यही कि सारधी क्या हमारी अंजली से शादी करना पसंद करेगा? सारधी से? पर उसकी शादी करनी कि इतनी जल्दी क्यों है डाड? आप रिशी को लेगा टेंशन में है रिशी को तु कैसे जानता है आपके अकाउंट से सौर पे निकालने पर हमारे कंपनी के कलर को भी पता चल जाता है और आप करोडो रोपे रिशी को देंगे और मुझे पता भी नहीं चलेगा डाड मैं जो आपसे कह रहा हूँ प्लीज उस बात का बुरा मत मानिएगा उसके लिए वो सही है अंजली को प्यार करने के तरीके आप दोनों के बिलकुल एक जैसे है बचपन में जब उसे मीठा खाना होता था तो आप आधी रात को दुकान खुलवा के लिए आते थे रिशी भी वैसा ही है उसने रिशी से जैसे ही काव से समुद्र देखना है वो अंजली को तुरंद मुंबई लेकर चला गया वो भी सोने की चेन गिरवी रखकर मुझे भी इसी बात का डर है शादी के बाद जब वो शहर देखना चाहेगा तो वो इसके गले का मंगल सूत्र बेच देगा उसे सिर्फ प्यार करना पता है जिम्मेदारी का हसास नहीं है और इसलिए अंजली की शादी में सारधी से करवानी की सोच रहा हूँ अंजली के अगले बर्दे पर क्या गिफ देना है ये आप इस बर्दे पर सोच लेते हैं जो बाप अपनी बेटी को इतना चाहता है वो उसकी शादी किसा आदमी से करेगा मैं यही सोचता था बट आपको कैसा दमाद चाहिए ये मुझे आज पता चला अगर वो इसी शहर का होगा तो आप अंजली को जाने नहीं देंगे इसले उसका घर नहीं होना चाहिए अगर उसका नौक्रिय या व्यापार होगा और फ्यूचर में आपके साथ बनी नहीं तो वो अंजली को लेकर जाएगा तो ऐसा दमाज चाहिए जो पैरों पर ना खड़ा हो सीधे शब्दों में कहूँ तो आपकी तरह नहीं होना चाहिए मैं बहुत लखी हूँ डैड क्योंकि अगर मैं आपकी तरह समझदार होता तो हम इतने साल साथ में नहीं रह पाते सारदी सो मौर को सुबद 10 बच के 32 मिनट पर तुम्हारी और मेरी शादी है ये शादी तुम्हें पसंद नहीं है मैं जानता हूँ मुझे भी पसंद नहीं है उसके वज़े ये है कि तुम्हारे डैड को सुबद 9 बजे से लेकर शाम को 5 बजे तक सर कहके बुलाना पड़ता है तुमसे शादी के बाद मुझे 24 घंटे उन्हें सर कहना पड़ेगा खैर इन सबसे ज़्यादा ज़रुरी बात ये है कि तुम रिशी से प्यार करती है मेरे लिए मेरी जिन्दगी ज़रुरी है इसका मतलब ये नहीं कि मैं किसी और को चाहने वाली लड़की से शादी कर लूँ सौरी अपने दिल की बात बताई है ये बात मेरे डाड़ी को बता सकते हो तुम्हारे डाड़ी ने मुझे फुटपाथ से उठा कर मुझे यहां तक पहुँचाया है अगर मैंने उन्हें शादी से मना किया तो वो मुझे दुबारा उसी जगे पहुचा सकते है क्यों? विश्वास नहीं हो रहा है तुम्हारे डाड़ तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकते है सिर्फ तुम्हें छोड़ने के लिए रिशी को करोड़ों रुपे दिये उन्हों में अफकोर्स उसने वापस कर दिये तुम्हारे डाड़ पैसे वाले है ये बड़ी बात नहीं है रिशी का वापस करना बड़ी बात है इतने अच्छे लड़के को छोड़ कर वो तुम्हारी शादी मुझसे करवाना चाहते हैं, ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही है, और शायद मैं समझना भी नहीं चाहता, इसलिए तुम्हारे पापा को मैं नहीं बताऊंगा, पर एक बात सुन लो, ये शादी नहीं होनी चा ये शादी रोकने की जिम्मेदारी भी तुम्हारी होगी क्या है अंजली, मुझे बताया क्यों नहीं रिशी पापा ने तुम्हे पैसे दिये ये क्यों नहीं बताया मुझे, हां, बहुत बार बताना चाहां अंजली, वही बात बताने में अना वरम था पर वहां मंदिर में तुम दोनों को देखकर, मैं गल्ती कर रहा हूँ ऐसा लगा, तुम्हारे पापा ने तुम्हारे प्यार को खरिदने के लिए पैसे नहीं दिये, तुम्हें कितना प्यार करते हैं ये बताने के लिए, उनकी नजर में मंदिर में दान देने वाले दस है हम दोनों को चाहती कर लेनी चाहिए अभी यहीं कि इसलिए मैं घर छोड़कर चले आई हूं तुम्हारे पापा रोएंगे तो मुझे भूल जाओगी वही अगर उन्होंने गलती की है यह पता चला तो मेरे पास आओगी यह ठीक नहीं एंजली एक इंसान को जब हम प्यार करते हैं तो उसके गलतियां को भी हमें माफ करना चाहिए वरना मानलो हम प्यार नहीं करते अभी इस वक्त तुम इड़्यों से शादी करना चाहती हो यह प्यार के कारण नहीं कह रही हो बलकि पापा पर के गुश्चे के कारण ये गुस्सा दस मिनिट में ठंडा हो जाएगा अंजली पर हमारी शादे जिन्दगी भर रहेगी ये सब ठीक नहीं है अंजली एक बात बताता हूँ याद रखना अंजली हमें प्यार करने वालों की वज़े से हमारा कभी बुरा नहीं होता तुम्हारे पापा तुमसे बहुत प्यार करते है उनके कारण तुम्हारा बुरा नहीं हो सकता कभी नहीं उन पर भरुसा रखो और चलो प्लीज मझे वापस मत बेच अरशी प्लीज कुछ नहीं होगा अनजली मुझे वापस मत बेच अरशी शांतुज़ प्लीज अनजली उनक नहीं होगा सब ठीक हो जाएगा प्लीज मेरी बात मानो अनजली डैड अनू को भी फोन करे है अंजली वहां भी नहीं है ठीक है सार्दी ने कहा है कि वो अंदर जाओं चले कर दो झाल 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 हुआ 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 है तुझ है है हुआ है है यह तैड हम उसने बच्पन से जो चहां आपने उसे दिया और आज जब उसे रिशी चाहिए तो आप उसे क्यों नहीं दे रहे हैं वो इतना रो रही है आपको उस पर दया नहीं आती बच्च्पन में स्कूल जाते वक्त बच्चे रोते हैं तो उन पर दया दिखा के पढ़ाई छुड़वा दी जाती हैं जाके रिशी को लेकरा महूरत के वक्त वो यहाँ पर हो झांड्राम एरत्पयें लक्ष्म। प्यातवेतममावाः नाम आप आपा क्यातव लक्स्वेम्न पगामिने daytime, त्यामे रङन्यं विंदेयं श्वट हैं अस्वपुरशनहं अस्वपूर्वां रधमध्या मस्तिनाध प्रपोदिनिं स्रीयं देवें पप्पये मुप्पये सापदान सुमुहर्थ सापदान, सुभालग्यन सापदान, द्रबंदे राज्या परना, द्रबंदे वाप्रहस्पदी, सापदान सुमुहर्थ सापदान, सुभालग्यन सापदान, पांगल्यम् तंतुनाने ना पापजीवाने तुना, संत्रे भर्तुना, संत्रे भर्तुना बेटा मंगल सुत्र पैनाओ सारदी एक मिरट रुको क्या कहा था तुमने मैं जो कर रहा हूँ अगर वो सही है तो ये शादी होगी और अगर गलत होगी तो शादी रुक जाएगी अब तुझे ये शादी देखनी होगी मैं जो कर रहा हूँ वो सही है ये तुझे मानना होगा अंजली के लिए तू सही है ये तुझे खुद मानना होगा इसे लिए इसे लिए मैंने तुझे यहाँ बुलाया है देखो महमान, अक्षत, मंड़, पंडित, मंत्र सब कुछ तो है यहाँ पर क्या नहीं है जिससे ये शादी रुख जाएगी बोलो महुरत महमान, अक्षत, मंड़, पंडित, मंत्र लेकिन सबसे जरूरी होता है महुरत किसी को भी पत्री का देते ही कितना दहच दे रहे हैं, कितना खर्च हो रहा है यह नहीं पूछा जाता महुरत कब कहें यह पूछा जाता है इस शादी में वही नहीं है आपकी बेटी के हर जनम दिन पर रात को बारा बजे एक मिनिट ना इधर ना उधर ठीक बारा बजे फोन करके विश करने वाले आप इस शादी के लिए महुरत का ध्यान नहीं रख पाए जनम दिन तो हर साल आता है पर शादी तो लाइफ में एक ही बार होती है पंडिजे महुरत कितने बजे का है दस बज़ कर 42 मिनिट पर सही महुरत है अभी कितने बज़े है दरिया मत पंडिजे बोली है दस बज़ कर 45 मिनिट अंकल आपने जैसे सुचा था उस समय पे शादी नहीं हुई तीन मिनिट देरी हो गई मैंने देरी नहीं की आपने ही देरी की मतलब आप जो कर रहा है वो गलत है या आपने ही मान लिया आप अभी भी मंगल सूतर बंधवा की ये शादी कर सकते हैं पर lifelong आपकी बेटी के गले में मंगल सूतर देखने पर आपको आपकी गलती याद आती रहेगी। एक बार आप ही ने कहा था शादी करने के लिए बहुत सी लोगों को वेडिंग कार्ट देने पड़ते हैं तुम्हारी इतनी हैसियत नहीं है पर शादी करवाने की खुशी वो लेने के लिए पैसों की जरूत नहीं पड़ती वहाँ बैटी दुलहन के दिल में खुशी है तो क्या करेंगे प्यार करने की उम्रह में कमाई तो हो नहीं सकती और कमाने की उम्रह आने तक प्यार करने का टाइम नहीं होता है मैं अब तक आपको राजी करने के लिए बात नहीं कर रहा था बातों से बाहर वालों को राजी करने में विश्वास नहीं रखता पर एक बात है सर, हम सही या गलत करते हैं तो हमें खुद को पता चलता है, हमें आकेले को पता चलता है, आपको पता है, आपको पता है उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद कुछ नहीं हुआ? किसी ने कुछ नहीं कहा? न मेरी बीवी ने, न मेरे बेटे ने, सार्धी ने, किसी ने कुछ भी नहीं कहा? निशब्द डर लगने जितना निशब्द मैने तो अपनी बेटी की रोने की अवाज भी नहीं सुनी हमेशा मैने अपनी बेटी की आँखों में अपने लिए प्यार ही देखा है उसके लिए आंसो देखे पर उस दिन मैने उस की आँखों में घुस्सा देखा अपनी अंजू की आँखों में मैंने अपने उपर गुस्सा देखा करवा दिया मैंने उन दोनों की शादी करवा दी करवा दी शादी देखो ये प्यार कुछ भी करवा सकता है आखिरकार हमारे बच्चों के सुख के लिए हमें उनसे बेचारने पर मजबूर कर देता है रिशी हमारी पहली रात कहां बताने की सोचा है पता नहीं पता ठंडी का मौसम चांद बातलों से हमें निहा रहा हो बाहर ठंडी हवा चल रहे हो खिड़की खोले तो सामने दूर दूर तक पहाड हो हम दोनों एक दूसरे के इतने नजदीक हों की हवा भी हमारे बीच ना सके अगर एजी कोई चाके हो तो क्या सोच रहे हो तो कुछ नहीं अब अच्छानक तुम्हें कुलूमनाली ले जाने के लिए क्या गिर भी रखूँ ये सोच रहा हूँ प्रिशी श्यू क्या भी हूँ